नमस्कार दोस्तों, Rekha Das चैनल में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ सूजी से बने बहुत ही टेस्टी एक नाश्ते की रेसिपी शेयर करूँगी। एक बार आप इस रेसिपी को बना के ज़रूर देखिएगा, उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी और आज के लाइक का गोल रखते हैं हंड्रेड। आज की रेसिपी के लिए मैंने लिया यहाँ पे एक कप बारीक वाली सूजी। अगर आपके पास मोटे वाले सूजी है तो आप मिक्सी में एक बार डाल के चला लीजिएगा। तो डाल देंगे हम एक कप सूजी में हम डालेंगे यहाँ पे पाँच चम्मच मिल्क पाउडर। साथ ही हम डाल देंगे यहाँ पे पाँच चम्मच पीसी हुई चीनी। मिठास आप अपने ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हो। एक बार हम मिक्स कर लेंगे और डालेंगे हम यहाँ पे एक अंडे। तो एक अंडे लिया है, एक अंडे हम तोड़ लेंगे। डालने के बाद हम अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है ये रेसिपी, एक बार आप ज़रूर बना के देखिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी मेरी पसंद आती है तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और चैनल में अगर आप नए हों तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अच्छे से बाइंड हो गया है और आप देख सकते हो। और यहाँ पे एक कप सूजी के लिए एक अंडे काफ़ी है। तो पाँच मिनट अब हम ढक के रेस्ट के लिए रखेंगे, फिर हम रेसिपी शुरू करते हैं। पाँच मिनट हो गए, अब हम हथेली में लगा लेंगे थोड़ा सा तेल और एक बार अच्छे से और हम इसे मसल लेंगे। थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे हम, थोड़ा सा इस तरीके से बैटर उठाएँगे। इस तरीके से हम गोल करके फिर हम चपटा कर लेंगे। देखिए, एक अच्छा सा डिजाइन देने के लिए हम चाकू से इस तरीके से इसमें डिजाइन देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन इस तरीके से डिजाइन देने से देखने में भी अच्छा लगता है। देखिए, तो इसी तरीके से हम सभी पहले बना के रेडी कर लेंगे। छोटे बड़े साइज आप अपनी पसंद के अनुसार यहाँ पे कर सकते हो। बस कुछ नहीं करना है, इस तरीके से हथेली में रख के थोड़ा सा हम चपटा कर लेंगे और चाकू से हम इस तरीके से डिजाइन कर देंगे।
देखिए तो फिर इसी तरीके से मैं सभी पहले बना के रेडी कर लूँगी। अब हम एक पैन में ले लेंगे तेल। तेल जब हमारा मीडियम गर्म हो जाए, हम एक एक करके इसमें डालते जाएँगे। डालते टाइम गैस का फ्लेम बिल्कुल हम लो पे रखेंगे। फिर हम लो मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे जब तक गोल्डन कलर ना आ जाए। एक बारी में जितना आराम से फ्राई हो सके उतना मैंने डाल दिया है। अब हम लो मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे जब तक दोनों ओर से कलर अच्छा सा चेंज ना हो जाए। दो मिनट बाद हम एक एक करके सभी पीस को पलट देंगे और आप देख सकते हो नीचे की ओर अच्छे से फ्राई हो गया है। और नीचे की ओर भी हम एक से डेढ़ मिनट पहले फ्राई करेंगे। दो तीन मिनट में ये अच्छे से हमारा दोनों ओर से फ्राई हो जाते हैं और आप देख सकते हो दोनों ओर से बहुत ही अच्छे से हमारा फ्राई हो गया है। ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट ये बनके तैयार होता है। देखिए तो निकाल लेंगे हम और इसी तरीके से बाकी भी हम बना के तैयार कर लेंगे। बस हमें लो मीडियम फ्लेम में इसे फ्राई करना है। देखिए, और ये देख के जितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है, लेकिन मानिए एक बार आप खाएँगे ना बार बार इसी तरीके से बना के आप खाएँगे। बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट तैयार होता है। तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। तो फ्रेंड्स, आज की ये नाश्ते की रेसिपी आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। देखिए, ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट ये बनके तैयार होता है। तो आज की रेसिपी अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल में अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो नई रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और चेहरे पे हमेशा स्माइल रखिएगा।